हेलो दोस्तों, I hope आप सब अच्छे होंगे। आज से मैं एक अनाउंसमेंट भी करने जा रहा हूं। आज से हम एक अपनी सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं, important Supreme Court judgments that transform the India. Since 1950 से लेकर 2021 तक, रीसेंट तक जो भी सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स आई हैं जिससे कि कोई भी एक मेजर चेंज आया है हमारे इंडियन पॉलिटी में, तो वो सब की सब हम डिस्कस करने जा रहे हैं। एंड उसका पहला लेक्चर आज स्टार्ट कर रहे हैं, पहली जजमेंट स्टार्ट कर रहे हैं सिंस फ्रॉम 1950। एंड धीरे धीरे कर कर हम अभी तक की सभी जजमेंट्स को डिस्कस करेंगे, सो that आपके जीएस पेपर में इन the mains आपको अलग से कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स लिखने के लिए इजीली अवेलेबल हो एंड आपको हर जजमेंट का एक इंपैक्ट पता हो जो कि अलग-अलग पर्सपेक्टिव से अलग-अलग टॉपिक्स पर डालकर गई है। I hope this is clear. तो आज से हम अपना इंडियन पॉलिटी का Judgement Series स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिसमें अराउंड 35 टू 40 जजमेंट्स होंगी एंड जिस एक एक जजमेंट को हम बहुत ढंग से पढ़ेंगे, माइन्यूट तरीके से पढ़ेंगे, सो that कुछ कुछ जो पॉलिटी के पार्ट हैं वो भी आपके साथ में ही शेयर हो जाएं एंड रिवाइज हो जाएं। ओके, सो आज से हम पहली जजमेंट अपनी पढ़ने जा रहे हैं, Romesh Thappar judgment 1950, and likewise हम एक एक कर कर सारी जजमेंट्स को डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहला केस जो आज मैंने जजमेंट को उठाया है उसमें है Romesh Thapar versus State of Madras 1950 case. Okay, अब इस केस का बिल्कुल रिसेंटली भी अभी एक केस आया था जो मैंने आपको सेडिशन की वीडियो करवाई थी, उसमें हमने एक केस किया था रिसेंटली श्रेया सिंघल केस, जिसमें सेक्शन 66 को ऑफ IT information act के अंतर्गत सेक्शन 66 को हटा दिया गया था and same on the same lines ये केस था Romesh Thappar जी का वर्सेस स्टेट ऑफ मद्रास। आपको एक पहले मैं बिल्कुल बेसिक बता देता हूं कि जब भी ऐसे केस लिखा आता है तो that means इसमें Romesh Thappar जी जो थे वो पेटिशनर थे and state of Madras respondent था। ओके, सो इनके खिलाफ ये केस किया गया था। 1950 आपको डेट से ही पता लग रहा होगा, 26 जनवरी 1950 जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन एक एक्शन में आया गया। हमने अडॉप्ट कब किया है उसे? 26 नवंबर 1949। ये बहुत ही माइन्यूट सा डिफरेंस है एंड कई बार पेपर में कंफ्यूज करता है because 1949 जो है वो है अडॉप्शन की डेट, इसलिए हर साल 26 नवंबर को हम कॉन्स्टिट्यूशन डे भी सेलिब्रेट करते हैं।
एंड वेयर 26 जनवरी 1950 वो डेट है जब कॉन्स्टिट्यूशन एक्शन के अंतर्गत इंप्लीमेंटेशन स्टेज पर आ गया था। तो इंप्लीमेंटेशन होते ही सबसे पहला जो केस आया वो आया Romesh Thapar case. Okay, let's start the judgment. अब आपको सबसे पहले इसका एक बेसिक पता होना चाहिए कि Romesh Thappar जी थे कौन। आपको हर जजमेंट से एक इस तरीके से पढ़ना है कि पहले तो वो ज, वो केस क्यों डाला गया, वाई, सेकंड उस केस के क्या इंप्लीकेशन हुए, because वो इंप्लीकेशन ही आपको मेंस में पेपर में लिखने में हेल्प करेंगे। अगर आपको ये पता होगा कि इस केस के अंतर्गत क्या जजमेंट आई थी तो आप इजीली अपने मेंस के पेपर में, पॉलिटी वाले पेपर में इजीली पॉइंट्स को फ्रेम कर सकते हैं। एंड आपको ये आप में से लिखवा लीजिए, आपको उसके एक्स्ट्रा नंबर पक्का मिलने ही मिलने हैं। ओके, सो Romesh Thapar जी का एक जो लैंडमार्क केस था उसका जो बेसिक मैं आपको अगर जिस्ट बताऊं पहले, वो था regarding freedom of speech and expression. अब freedom of speech and expression article 19(1 में आता है। आप सबको पता होगा part 3 of the constitution deals with the fundamental rights of the constitution. Okay, part 3 में सभी फंडामेंटल राइट्स हैं, उसमें आर्टिकल 19 जो है वो freedom of speech and expression से रिलेटेड है। सो, इसी से रिलेटेड हमने अभी थोड़े दिनों पहले एक वीडियो करी थी सेडिशन की, ऑन द सेम लाइंस यहां पर भी फ्रीडम ऑफ स्पीच के लिए लड़ाई हुई गई एंड जो कि लास्ट में Romesh Thappar जी के फेवर में ही जजमेंट आई गई थी। ओके, अब Romesh Thappar जी एक क्या थे, एक प्रिंटर थे, पब्लिशर थे और एडिटर थे एक वीकली जर्नल जिसका नाम था क्रॉस रोड्स। वो ये एक पब्लिश करते थे। एंड थोड़ा सा मैं आपको बैकग्राउंड बताऊं तो मार्क्सिस्ट या फिर लेफ्टिस्ट आइडियोलॉजी के बंदे थे Romesh Thappar जी। तो 1950 में इन्होंने नेहरू जी की गवर्नमेंट में कांग्रेस के खिलाफ कुछ लिखना स्टार्ट कर दिया गया एंड कांग्रेस को यह बात बिल्कुल हजम नहीं हुई कि जब Romesh Thappar जी ने उनके अगेंस्ट लिखना स्टार्ट कर दिया तो उसी के ऊपर बैन लगाने के लिए रोमे, सो that Romesh Thapar जी का जो ये वीकली जर्नल था क्रॉस रोड, ये फर्दर सर्कुलेट ना हो तो गवर्नमेंट ने, मद्रास स्टेट गवर्नमेंट ने एक एक्ट लेकर आए, maintenance of public order act, and उसको यूज कर कर उनके क्रॉस रोड जर्नल के ऊपर उन्होंने बैन लगा दिया गया।
एंड उसी को चैलेंज करने के लिए Romesh Thappar जी ने आर्टिकल 32 का यूज करते हुए कि हमारा फंडामेंटल राइट यहाँ पर वायलेट हो रहा है, उन्होंने डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट को अप्रोच किया एंड फर्दर सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी। ओके, एंड लेट्स स्टार्ट। अब हम एक एक कर कर इसके जो भी पॉइंट्स थे उसको डिस्कस करते हैं। ये भी मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, फर्स्ट जो भी बंदा होगा वो होगा पिटिशनर। Romesh Thappar जी जो पिटिशनर थे, एंड स्टेट ऑफ मद्रास जिसके खिलाफ केस था वो थे respondent. I hope this is clear. And, uh, मैं एक पॉइंट बोलना चाहता हूं बीच में, I am very sorry for my writing here, मैं धीरे धीरे से इंप्रूव कर रहा हूं बिकॉज ऑनलाइन में मुझे इतना एक्सपीरियंस नहीं था लिखने का, but slowly and slowly and gradually मैं इसको चेंज कर लूंगा। ओके, नेक्स्ट, अब 1950 में अब आपको हर पॉइंट के साथ एक एक पॉलिटी का इंडियन पॉलिटी रिवाइज होती जाएगी आपकी। ऑल्दो हम इसके बाद इंडियन पॉलिटी ही उठाने वाले हैं, बट मेरा सबसे पहले इन जजमेंट्स को कराने का एक ही मकसद था, सो डैट जब आप इंडियन पॉलिटी पढ़ो तो आपको बहुत ईजी लगे वो, क्योंकि उसमें आपको बहुत सारे केसेस आएंगे बीच में, एंड उस केसेस, उन केसेस पे आप टाइम वेस्ट ना करें, डायरेक्टली आप इन जजमेंट की सीरीज को देखें एंड आप को रिलेट कर सकें। अब मद्रास गवर्नमेंट ने उनके सर्कुलेशन पर बैन लगा दिया। उन्होंने कहा कि आप पब्लिश तो कर लो बट आप इसको सर्कुलेट नहीं करोगे चेन्नई इसमें मद्रास में। अब what is the use of publishing then, अगर आप कुछ सर्कुलेट ही नहीं कर पाए तो आपको पब्लिश करने का तो कोई मकसद ही नहीं रह गया। तो मद्रास गवर्नमेंट ने उनके एंट्री और सर्कुलेशन के ऊपर बैन लगा दिया गया, क्योंकि वो कांग्रेस की पॉलिसीज को डिफेम कर रहे थे, ये कहा उन्होंने। एंड इसमें उन्होंने कौन सा एक्ट यूज करा, maintenance of public order act 1949। And उसका भी अगर प्रिसाइजली मैं कहूं तो सेक्शन नाइन वन ए। अब ये जो छोटे-छोटे पॉइंट्स हैं, section nine one A, this act 1949, ये पॉइंट्स ही आपको डिफरेंशिएट कर देंगे एक नॉर्मल स्टूडेंट से। सो, आपको ये सेक्शंस याद रखने हैं सो डैट आप ये साइट कर सके मेंस के पेपर में। अब Madras maintenance of public order act जो था वो पास करा गया था by the provincial legislature, by Madras legislature under section 100 of government of India act 1935। अब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वही है जिससे हमने 75% कॉन्स्टिट्यूशन बोरो करा हुआ है। आपको पता होगा हमारा बोरोड कॉन्स्टिट्यूशन है, तो 75% कॉन्स्टिट्यूशन हमने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से बोरो किया हुआ है।
अब जो सेवन शेड्यूल है, सेवन शेड्यूल हमने पहले भी रिवाइज किया था जब हमने दिल्ली का स्पेशल एक्ट पढ़ा था कि सेवन शेड्यूल में तीन तरह की लिस्ट होती हैं। First is the state list, second is the union list and third is the concurrent list. State list के अंदर जो जो भी एंट्रीज हैं उनके ऊपर स्टेट ही लॉ बना सकता है। यूनियन लिस्ट के अंदर जो भी लिस्ट हैं और एंट्रीज हैं उनके ऊपर यूनियन गवर्नमेंट ही लॉ बना सकता है। And concurrent means both have the power to make the laws. So हमने दिल्ली वाले केस में किया भी था कि स्टेट के पास ही पब्लिक ऑर्डर आता है, but in case of Delhi union government ने अपने पास पब्लिक ऑर्डर को रखा हुआ है। तो पब्लिक ऑर्डर को यूज करते हुए मद्रास गवर्नमेंट ने थापर जी के क्रॉस रोड के ऊपर एक बैन लगा दिया गया कि ये पब्लिक ऑर्डर को डिफेम कर रहा है, डिस्ट्रॉय कर रहा है, स्टेट की सिक्योरिटी को डिस्ट्रॉय कर रहा है, तो इसके ऊपर उन्होंने सर्कुलेशंस के ऊपर एक बैन लगा दिया गया। अब Romesh Thappar जी ने इस चीज को डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज किया and under article 32 of the constitution. अब आपको आर्टिकल 32 पता होना चाहिए। आर्टिकल 32 को अंबेडकर जी ने सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कहा था। ये आत्मा है पूरे संविधान की। अगर किसी भी इंसान का फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है, फंडामेंटल राइट आर्टिकल 12 टू 35, अगर किसी का भी फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है तो वो हाई कोर्ट में तो जा ही सकता है, बट डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट को भी अप्रोच कर सकता है। तो वही Romesh Thappar जी ने यहां पर यूज करा एंड वहां पर उन्होंने रिट डाली प्रोहिबिशन और सर्शरी। अभी हम रिट्स को पढ़ेंगे, ये पांच तरह के रिट्स होती हैं। तो इन्होंने दो रिट्स का यूज करा, प्रोहिबिशन का and second is certiorari writs. Okay, let's proceed. अब आर्टिकल 32 मैं समझा देता हूं आपको पहले ये। अब कुछ आर्टिकल्स हैं जो इसमें यूज होने वाले हैं। फर्स्ट है आर्टिकल 12। आर्टिकल 12 वो है जिसमें एक डेफिनेशन दी गई है स्टेट की, कि स्टेट किसे काउंट किया जाएगा। ओके, सेकंड है आर्टिकल 13। आर्टिकल 13 हमने सेडिशन में भी किया था कि कोई भी law, even the pre constitution law, अगर वो कंसिस्टेंट है विद द फंडामेंटल राइट्स तो वो वॉइड नहीं करा जाएगा। बट अगर वो फंडामेंटल राइट्स को कॉन्ट्रावीन कर रहा है, को चैलेंज कर रहा है, उसके अगेंस्ट जा रहा है, तो वो डिक्लेयर किया जाएगा नल एंड वॉइड।
ओके, सो अगर किसी का भी फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहा है वो अंडर आर्टिकल 226 डायरेक्टली हाई कोर्ट को रीच कर सकता है, एंड अगर वो चाहे तो वो डायरेक्टली आर्टिकल 32 में डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट को भी दे सकता है रिगार्डिंग द रिट और regarding the fundamental right violation. So अगर फंडामेंटल राइट आपके पास वायलेट हो रहा है, आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप आर्टिकल 226 यूज कर कर हाई कोर्ट में भी जा सकते हैं और आर्टिकल 32 को यूज करके सुप्रीम कोर्ट में भी जा सकते हैं। अब आर्टिकल 32 क्लॉज 1 क्या कहता है कि it is a right to move the Supreme Court by the appropriate proceedings for the enforcement of rights conferred under part 3। Part 3 क्या है? Fundamental rights. Article 32 clause 2, this is known as, अगर कोई भी आर्टिकल आपके पास यूं लिखा आ रहा है दिस वन, तो ये पहला पोर्शन है clause and this is sub clause. Done. अब आर्टिकल 32 2 में क्या कह रहा है, सुप्रीम कोर्ट के पास पावर है कि वो डायरेक्शंस दे सकता है गवर्नमेंट को या लोअर कोर्ट को या ट्रिब्यूनल को रिट इशू कर कर in the form of 5 writs. First is habeas corpus, second is mandamus, third is prohibition, fourth is quo warranto and fifth is certiorari. Okay, so इसके रिगार्डिंग कोर्ट रिट्स को इशू कर सकता है एंड उसी को Romesh Thappar जी ने यहां पर यूज करा एंड जिसके अंतर्गत उन्होंने दो रिट्स को यहां पर लगाया गया। First is the prohibition and second is the certiorari. I hope this is clear. Although हम ये पांचों की पांचों रिट्स अलग से जब पॉलिटी का पार्ट स्टार्ट करेंगे इसके बाद करने वाले हैं, बट मैं आपको एक लिटरली छोटा सा इसका एक रिव्यू दे देता हूं। हेबस कॉर्पस का मतलब होता है to have the body of. Okay, to have the body of मतलब ये कोर्ट इश्यू करेगा फॉर द डिटेन्ड पर्सन, जिसको आपने डिटेन किया है उसकी बॉडी को लाने के लिए in front of the court. To have the body of, it means it is issued by the court to a person who has detained another person to produce the body of the latter before it, and later on the court will examine the cause. So आपने किसी को पकड़ा तो आपको उसकी बॉडी कोर्ट के आगे लेके आनी पड़ेगी एंड देन कोर्ट उसकी डिटेंशन की लीगैलिटी को चेक करेगा एंड फर्दर उसको कोई भी जो भी डिटेंशन है उसके बाद कोई भी पनिशमेंट है वो कोर्ट देगा। This is habeas corpus, means to have the body of. Mandamus, mandamus means command. It is a command issued by the court to public official asking him to perform his official duties which he has failed or refused to perform. Okay, so किसी भी पब्लिक ऑफिशियल को कोर्ट ये इशू कर सकता है सो that वो अपनी पब्लिक इंफॉर्मेशन को, पब्लिक ड्यूटीज को परफॉर्म करे।
थर्ड, प्रोहिबिशन। प्रोहिबिशन आपको वर्ड से ही पता, नाम से ही याद रखना है। P, P means prevention, P means prevent, to forbid. एक हायर कोर्ट लोअर कोर्ट को इशू करेगा ये प्रोहिबिशन की रिट को। अगर लोअर कोर्ट अपने जुरिडिक्शन से बाहर जा रहा है या फिर वो उस मैटर पर जुरिडिक्शन दे रहा है जो उसके पास पावर नहीं है, तो उस पर अपर कोर्ट लोअर कोर्ट को एक इशू ऑर्डर कर सकता है। Next is quo warranto. Quo warranto means by which warrant. It means it is issued by the court to inquire into the legality of claim of a person to the public office. कि अगर किसी का पब्लिक ऑफिस पर एक लीगल क्लेम है कि नहीं है, वो इशू कर सकता है। Next last is the certiorari. Certiorari जो कि इसमें थापर जी ने यूज करा। सर्शरी अब तब यूज होती है अगर सपोज करो हायर कोर्ट ने इसमें लोअर कोर्ट को कहा कि ये आपकी जुरिडिक्शन से बाहर था या यहां पर आपने एक्सेस ऑफ जुरिडिक्शन को यूज करा है, तो या तो हमारे इस मैटर को हमारे पास दे दीजिए या फिर इसको क्वैश कर दीजिए। प्रिवेंशन और सर्शरी में मैं आपको डिफरेंस बता देता हूं। It P stand for prevent, C stand for cure. मतलब वो तो खाली प्रिवेंट ही कर रहा है कि लोअर कोर्ट को खाली डायरेक्शन दे रहा है कि ये आपकी जुरिडिक्शन से बाहर है, बट सर्शरी इसको क्योर भी कर रहा है। क्योर का मतलब वो कह रहा है या तो मुझे इसकी जजमेंट को मेरे हमारे पास केस को दे दीजिए या फिर इसको क्वैश कर दीजिए। So these are the five types of writs. इसको हम पॉलिटी में बिल्कुल डीपली और अच्छे से करेंगे। डन। नेक्स्ट, अब इसमें पहला है कि आर्ग्यूमेंट्स क्या-क्या आए गए थापर जी के थ्रू। अब पहला पॉइंट रमेश थापर जी ने कहा, Romesh Thappar जी ने कहा कि जो State of Madras ने ये मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक एक्ट लगाया है 1949 का, ये डायरेक्टली कॉन्ट्रावीन कर रहा है fundamental right speech and expression conferred under article 19(1A। 19(1A में साफ-साफ लिखा हुआ है freedom of speech and expression, तो वहां पर कोई भी पब्लिक ऑर्डर नाम चीज नहीं दिया गया है। आपको ये पता होगा, हमने सेडिशन वाले अपनी वीडियो में पढ़ा था, आर्टिकल 19(1 तो आपको दे रहा है freedom of speech and expression, but कोई भी फंडामेंटल राइट एब्सोल्यूट नहीं है। उसके साथ एक आर्टिकल 19 क्लॉज 2 है जो कि रिस्ट्रिक्शंस डालता है, दैट टू रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन। तो जब कॉन्स्टिट्यूशन बना था तब खाली एक ही इसमें कॉन्स्टिट् एक रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन थी, sovereignty and integrity of the nation, कि इस दोनों चीजों को वायलेट ना कर रहा हो। बट लेटर ऑन उसमें सात चीजें और ऐड करी गई और total 8 types of reasonable restrictions को ऐड कर दिया गया।
सेकेंड पॉइंट यहां पर थापर जी ने यह कहा है कि जो सेक्शन नाइन वन ए लगाई गई है पब्लिक ऑर्डर की, ये इनकंसिस्टेंट है with the fundamental right of speech and expression, hence it is void under article 13। अभी हमने करा था कि कोई भी लॉ अगर वो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट है तो अंडर आर्टिकल 13 वो नल एंड वॉइड डिक्लेयर हो जाएगा। प्लस मैं आपको इसमें एक पॉइंट और बताता हूं कि अगर कोई प्री कॉन्स्टिट्यूशन लॉ है 1949 से पहले अगर वो आया है, अगर वो फंडामेंटल राइट्स को कंफर्म कर रहा है और उसे कॉन्ट्राडिक्ट नहीं कर रहा है तो उसको वॉइड डिक्लेयर नहीं करा जाएगा। उसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल है सेडिशन। सो, अगर वो फंडामेंटल राइट्स को वायलेट नहीं कर रहा तो सेडिशन को वो अल्ट्रा वायर नहीं कर सकते हैं, वॉइड नहीं डिक्लेयर कर सकते हैं, इसलिए सेडिशन अभी तक चल रहा है। ओके, अब थर्ड पॉइंट जो उन्होंने रखा, अब ये दो पॉइंट तो रखे थापर जी ने दो कोर्ट के आगे, एंड अब यहां पर मद्रास गवर्नमेंट ने दो पॉइंट रखे। मद्रास गवर्नमेंट ने पहला पॉइंट रखा कि जो एक्सप्रेशन है पब्लिक सेफ्टी, उसका मतलब ही है security of the province, security of the state, therefore it is legal to have a ban on the cross road. Later on मैं आपको अभी बताऊंगा, बट, बट इसमें कोर्ट ने कहा कि पब्लिक सेफ्टी और पब्लिक ऑर्डर ये एक्सप्लिसिटली आर्टिकल 19 क्लॉज 2 में नहीं दिया गया था। Okay, this security of the state जो कि लेटर ऑन ऐड कर दिया गया। And there is a difference between public order means law and order को मेंटेन करना, and second is the security of the state. अब सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट का एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जैसे सीबीआई है, रॉ है, आईबी है, तो इनके सभी ऑफिशियल्स को कहा जाता है कि आप कोई भी फंक्शनिंग को बाहर लीक नहीं करेंगे, कोई भी चीज को बाहर आप शेयर नहीं करेंगे publicly, so that security of the state maintain रहे। फॉर एग्जाम्पल, कल को अगर हम कहें कि हमें पीओके के लिए अभी लड़ाई करनी है, तो आर्मी के चीफ बाहर आकर हम नहीं कह सकते कि हम अभी वॉर करने जा रहे हैं या अभी कुछ एक्शन लेने जा रहे हैं, वो सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट को थ्रेटन नहीं कर सकते हैं। I hope this is clear. Next point Madras government ने ये रखा कि थापर जी डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट में नहीं जा सकते, उन्हें पहले हाई कोर्ट के अंतर्गत आर्टिकल 226 में यूज करते हुए मद्रास हाई कोर्ट को यूज करना चाहिए था, एंड then अगर यहां पर कुछ सॉर्ट आउट नहीं होता देन सुप्रीम कोर्ट में जाना चाहिए था। तो मद्रास गवर्नमेंट ने ये दो पॉइंट्स रखे कोर्ट के आगे। अब इसमें कोर्ट का जो रिव्यू आया है और जजमेंट आई है वह बहुत इंपॉर्टेंट है।
पहला पॉइंट तो कोर्ट ने साफ-साफ बोल दिया था यहाँ पर कि freedom of speech and expression का मतलब ही है freedom of propagation of ideas and this is insured by the freedom of circulation. ये मतलब नहीं है कि आप खाली आइडियाज को प्रोपोगेट कर रहे हो, आप पब्लिश कर रहे हो, बट आपको गवर्नमेंट सर्कुलेट नहीं करने देगी, तो, तो कोई यूज ही नहीं रह गया। सेम केस इसका मैं अगर आपको रिसेंटली बताऊं तो श्रेया सिंघल केस में भी सेम हुआ था and same in the sedition case में भी हुआ था, जो कि विनोद दुआ जी का केस था कि आप कुछ भी लिख सकते हैं बट वो वायलेंस, वायलेंस को इंसाइट ना कर रहा हो, डेफेमेशन को इंसाइट ना कर रहा हो, पब्लिक ऑर्डर को ब्रीच ना कर रहा हो, क्योंकि वो अब आर्टिकल 19 क्लॉज 2 रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में ऐड कर दिया गया है। ओके, सेकंड, अब सेकंड मद्रास गवर्नमेंट का जो ऑर्डर था वो कोर्ट ने कहा it is a violator, violation of petitioner's fundamental right under article 19(1A unless section 9(1A of the Maintenance Act is saved by 19(2। साफ साफ बोला गया कोर्ट ने कि आर्टिकल 19(2 रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन में कोई भी वर्ड पब्लिक ऑर्डर नाम से नहीं था जब ये केस करा गया 1950 में। Although later on first amendment act 1951 में उसे ऐड कर दिया गया। तो कोर्ट ने कहा कि जो मद्रास गवर्नमेंट यूज कर रही है section 9 of the maintenance act public order का, वो एक्सेप्शन नहीं है आर्टिकल 19(2 में, इसलिए आप इनके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन नहीं लगा सकते हैं। थर्ड, जो कि मद्रास गवर्नमेंट ने कहा था कि ये डायरेक्ट नहीं जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट में, इन्हें पहले हाई कोर्ट में जाना चाहिए, तो उसका आंसर तो बिल्कुल क्लियर एंड क्रिस्टल दिया सुप्रीम कोर्ट ने कि आर्टिकल 32 के अंतर्गत supreme court is the protector and the guarantor of the fundamental rights, इसीलिए इस आर्टिकल को सोल ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं कि आपका फंडामेंटल राइट जैसे ही वायलेट हो रहा है आप डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट को रीच आउट कर सकते हैं। सो, तीनों के तीनों पॉइंट्स जजमेंट में उन्होंने क्लियर कर दिया। फर्स्ट पॉइंट अगर मैं रिवाइज करवाऊं आपको, तो उन्होंने कहा जो मेंटेनेंस एक्ट की आप सेक्शन लगा रहे हैं पब्लिक ऑर्डर, वो आर्टिकल 19(2 में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में एडेड नहीं है, इसलिए आप बैन नहीं लगा सकते। सेकंड, उन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट को डायरेक्ट रीच आउट करने की सभी के पास एक पावर है एंड सभी उसको ड्यूटी है, अगर किसी की भी फंडामेंटल राइट वायलेट हो रहे हैं तो वो डायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट को रीच आउट कर सकता है, because under article 32 supreme court is the real protector of the fundamental rights, real guardian of the fundamental rights. Third point, freedom of speech and expression का मतलब है कि आप प्रोपेगेट भी कर सकते हैं आइडिया को एंड सर्कुलेट भी कर सकते हैं।
सो इन तीनों केसेस, तीनों जजमेंट के बाद Romesh Thappar जी के केस फेवर में आया गया एंड उसके बाद एक इम्प्लीकेशन जरूर हुई इस केस के बाद। इस केस के बाद government has come up with the first amendment act 1951, जिसमें उन्होंने क्या करा कि आर्टिकल 19(2 में रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस में कुछ ऐड कर दिया। ओके, फर्स्ट, फर्स्ट पॉइंट तो इस कोर्ट, इस जजमेंट का क्या इंपैक्ट हुआ हम ये करते हैं, जो कि आप पेपर में लिख सकते हैं, that it upheld the freedom of speech and expression, liberty of the press is an essential part of right to freedom of speech and expression under article 19(1A। Freedom, liberty of press explicitly नहीं लिखा गया था, बट आफ्टर दिस जजमेंट ये एक डायरेक्टली सिग्नल दे दिया गया सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि liberty of the press is an essential part of right to freedom of speech and expression. Second, मैंने जैसे आपको बताया, इस केस के बाद फर्स्ट अमेंडमेंट 1951 एक्ट आया गया, जिसके अंतर्गत 19(2 में बहुत सी चीजें ऐड कर दी गई, like security of the state, friendly relation with the foreign states, public order, decency और सॉरी ये और लिखा गया है, इट इज और morality in relation to the contempt of court, defamation और incitement to the to an offence. कि कोई भी चीज आप जो लिख रहे हैं वो स्टेट की सिक्योरिटी, पब्लिक ऑर्डर या जिस स्टेट्स के साथ हमारे अच्छे फ्रेंडली रिलेशंस हैं उनके बारे में कुछ ऐसा ना लिखें जिससे कि एक पब्लिक ऑर्डर या सिक्योरिटी को कुछ वायलेशन क्रिएट हो। ओके, एंड जो लास्ट है ये हमने अपने सेडिशन की इसमें वीडियो में करा ही था, आप मेरे सेडिशन की वीडियो देख सकते हैं विनोद दुआ जी की, वो Edu Gurukul पर ही पड़ी हुई है कि कोई भी चीज अगर वायलेंस को इंसाइट कर रही है तब गवर्नमेंट सेडिशन एक्ट को यूज कर सकती है एंड सेडिशन के अंतर्गत वो सेक्शन 123 को यूज कर कर किसी को भी सेडिशन चार्जेस के अंतर्गत ला सकती है। आई होप आपको पूरी जजमेंट आराम से इजीली याद होगी होगी, समझ आ गया होगा एंड आप इन पॉइंट्स को इजीली कोट कर सकते हैं अपने मेंस के पेपर में। तो ये तो थी हमारी आज की पहली जजमेंट। लाइकवाइज हम अपनी जजमेंट की सीरीज को अब से स्टार्ट कर रहे हैं एंड धीरे-धीरे आपको 2021 तक की सभी इंपॉर्टेंट जजमेंट जो कि बहुत इंपॉर्टेंट थी, जिन्होंने कि बहुत एक तगड़ा इंपैक्ट डाल के गए हैं इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम पर, वो हम डिस्कस करेंगे। जय हिंद टू ऑल।